आज किस वीडियो में जो आज का प्रिश्ण है वा है पीतल एवं तांबे के बरतनों में दही तथा खट्टे पदार्थ क्यों नहीं रखने चाहिए यनि कि जो पीतल का बरतन होता है या तांबे का बरतन होता है उसमें दही या कोई अन्य खट्टा पदार्थ क्यों नहीं रखना चाहिए तो यही आज का प्रिश्ण है और इसी का उत्तर आज इस वीडियो में हम सीखेंगे तो चलिए इसके उत्तर को हम आपको बताते हैं तो इसका उत्तर है दही तथा अन्य खट्टे पदार्थ अमली होते हैं अर्था इसमें अमल पाया जाता है या कोई अन्य खट्टा पदा अन्य खट्टा पदार्थ किसे कहते हैं इसको समझे लिजिए अन्य खट्टा पदार्थ के अंतरगत इमली कारास नीमू कारास सिर्का अचार इस सब क्या होते हैं खट्टे पदार्थ होते हैं यानि कि जो दही होता है या कोई अन्य खट्टा पदार्थ होता है या क्या हो तो ये पदार्थ पीतल एवं तांबे के बरतनों से अभिक्रिया करके हानिकारक लवड बनाते हैं यनि कि यदि इन पदार्थों को इन पदार्थों का मतलब होता है कि जो दही होता है या कोई अन्धखटा पदार्थ होता है इसको हम जो है पीतल या तांबे के बर्तनों में रखते हैं तो क्या होता है तो ये पदार्थ जो है जो पीतल का बर्तन होता है या तांबे का बर्तन होता है उससे क्या करते हैं अभी क्रिया करते हैं यानि कि अभी क्रिया करके हानिकारक लवड बनाते हैं जिससे दही तथा अन्य खट्टे पदार्थ खानी योग के नहीं रह जाते हैं यानि कि दही को या किसी अन्य खट्टे पदार्थ यानि कि सिर्का अचार, नीबू का रस, इमली का रस इसमें यानि कि पीतल एउन तांबे के बरतनों में रखते हैं तो क्या होता है खानी योगे नहीं रह जाता है अता ही ने हमें पीतल एउन तांबो के बर्तनों में न रखकर कार्ट, इस्टील, प्लास्टिक, चीनी मिट्टी या मिट्टी के बने बर्तनों में रखना चाहिए यनि कि जो दही होता है या कोई अन्यकट्टा पदार्थ होता है इसको हमें पीतल एउन तांबे के भृटनों में नहीं रखना चाहिए यदि आपको इसे रखना है तो आप इसे कार्च, स्टील, पलास्टिक या चीरी मिटरी या मिटरी के बने भृटनों में रखना चाहिए तो इस तरीके से जो है, इसका उत्तर हम आसानी से समझ लेंगे, तो आपको हमारे वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो, प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा, अगर हमारे चनल पे आप नहे हैं, प्लीज हमारे चनल को आप सब्सक्राइब कर लिजेगा, औ और बिल आइकन की घंटी आल पर प्रेस कर दीजेगा जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए जैए इन